असलाम अलेकुन नाजरीन इसलाम बार टाइम जे प्रोगाम में आऊए ताजम इसमान मुदसर हुसेन असलाम बार टाइम जे प्रोगाम में आपने प्रोगाम में आपने कीमती वक्त दिया मेरान टीवी को बहुत बड़ी मेरमाईगी के अवाम सवाल में पूछना own यहाँ पे कि पीडियмет की अपने हुकिंए है झेना ना नून की है ना जेयुय की है ना पिपोस्पार्टी हैंब पीडियम की है आप तर्ज़मान भी है एक आवाम सवाल यह पोछती है और सोचती है कि आप माम को मतमिन करना कितना मुश्किल वहर भला होगे बिसमि एनारे रहमां आपका और आपकी चैनल महराम का जहां तक आपके सवाल का तालुक है मेरे खाल में आपका सवाल बिलकुल अवाम का एक सवाल है जो हकिकत पर मबनी सवाल है मेंगाई एक बहुत बड़ा मसलह है वाकी एक बहुत बड़ा इशु है जिससे आम आदमी मतासर हो रहा है मुझसे लेकर आपसे लेकर जहां भी आप जाएंगे गरीब हो, मतवस्त तब कहो या अपर किलास के लोग हो हर एक मतासर हो जाता है ये भी ठीक है के प्रिडियम की हाकूमत से आवाम की तवक्व थी कि शायद इमरान खान और इमरान रजीम के मुकाबले में कुछ सहूलतें आवाम को देंगे मेंगाई में कमी आएगी लेकिन वो नहीं हुआ जो उमेदे जो तवक्वात आवाम की वाबस्ता थी वो इसा नहीं हुआ और ये प्रेशानी जिस तरह आवाम की प्रेशानी है ये प्रिडियम की कियादत की भी बहुत बड़ी प्रेशानी है और इससे हकूमत भी प्रेशान है कि मेंगाई में भी अधाफा होरा है और आपकी रुपे की ख्यमत भी गिर रही है और डालिराकी की चाहिए बर नहीं हम्य तो अब कोशिक यह है रुकमला इत्याद की और पिडियम की कि मेंगाई को किस तरे कंट्रोल किया जा सके ताकि इनकी समराथ अवाम तक पूंच सकें लेकिन कुछ चीज़ों को परकना पड़ता है मेंगाई के पसे मंजर को देखना पड़ता है बुनिया जी चीज़ है माशी तबाही माशी बद्धाली और ये महंगाई चार महिने पांच मेने इप्रीम की हकुमत ये हुकमरान इत्या इ travels प्रप्र वजे से नहीं है बलकि ये तस्रइसल है उस तबाही का लेको एक लिर्वार्श साल इमरान रजीम हकुमत की नतिज़े में जो उसका तसरसुल है आपको याद होगा अगर आप 2018 से मौज़ना करें कि 2018 से पहले जो हकुमत थी मुस्लिम लिगनून की और पिर इमरान खान की हकुमत आई तो उस वक्त पिट्रोर की लेटर की कीमत क्या थी 95 रुपे 97 100 रुपे इनकी हकुमत में जब वो जा रहे थे इमरान ख की हकुमत खत्म होती जा रही थी तो उस वक्त 150 रुपे इसी तरह बिजली की यूनट उस जमाने में 8 रुपे जब इमरान खान की पूलिए 4 साल हकुमत का खात्मा उरा था तो उस वक्त आपकी जली । 24יץ रुपेयों की फिजली की यूनट ती इसीतरह गैस की की कीमत न Χा प्रिया की खियमत हैं। लिहाज जाज जो मेंगाई ये उसी का तसलसल है। अब इसमें एक में अजाफा करो। प्रिडियम और हुकमरान इत्याद की हकूमत जब आई है। बनियाजी तोर पर हमारा असूली फैसला ये था कि हम हकूमत नहीं करें के। बलकि हमारे दो तीन तर की तरफ जाएंगे जर्रियरल इलेक्शन की तरफ लेकिन जब एक तरफ एलेक्शन कमेशन ने हाथ उठाए कि हम तीन मेंने में अलेक्शन नहीं कर सकते हैं। यह हमारे बस्चे बाहर है। वह एक लिम्भी तफसील है क्यों है। सुमरिब कोट बाका था स्टेटमेंट जमा किया और दूसरी बात ये थी कि जब प्रेडियम और होकमरान इत्थाद की हकुमत आए तो हमारी तरफ दूटी चीज़े थी हमें हमें हकुमत करना ये नहीं था जो कर ली हैं अब यह हकुमत आ गई हुए वज़गा क्या थी वज़गा ये ती कि ये माशी तबाही और दूरी किया इमरान खान और इमरान रजीम आएमफ के पास गई थी वह हकुमत गई थी उन्हों ये आएमफ के साथ एक मादा किया जिसमें स्टेट बेंक भी उन्हों ये आएमफ के वाले किया उन सख्त शरायत के बुनियाद पर आएमफ का मादा किया उन्हों ने जिसके न अखिमति बढ़ जाती है, लेकिन, जब अमरान खान को पता चला, कि मेरी होकोमत जाने वाली है, उनको तक्रिबन चार मेने, पांच मेने पहले पता चला है, आप उनके सोशल मीडिया पर, रिकार्ड पर मौझूद ए, शेक रिशीद के बेना थी और अमरान खान के खुद भी और असत केसर के भी असत केसर के बाके देगा है यह हमें अक्तुबर 2021 में पत्र चला कि हमारे हकूमत जा रही है तो जब आपने IMF से पहले दपर जब आपने मौदा किया आपने सक्षरायत की बुन्याद पर किया दूसरी बात ये, एक तो महिंगाई उसकी वाज़ा ये तसलसल उसी का है दूसरी बात ये इमरान खान के सामने दो रास्ते थे मेरे हकोमत तो जा रही है क्या मैंने अपनी स्वाश्त को प्यूटियाए की स्वाश्त को बचाना है मस्तेक में या मेंने रियास्त को बचाना है और को बचाना है इमरान खान ने अपनी सियास्त के लिए रियास्त को और रियास्त की माईश्त को लबो दिया और अपनी सियास्त को बचा लिया वो इस तरह कि उन्हों ने उसी मादे को तोड़ा जो एमिफ के साथ की बज़ाय इसके कि वो उस पर अमल करें उन्हों ने उस महादे को तोड़ कर जिसके नतिजे में उन्हों ने अपनी सियस्ट को बचाना था अभी आप देख रहें उनका बयानिया ये है कि मैंने तो IMF के शरायत के बावजूद चीजें को मेंगे करने थे लेकिन मेरी कीमत कम कर दी एक जुम्ला में अजाज़त देने आपकी अजाज़त से तो उन्हों ने अपनी सियस्ट को तरजी दी पाकिस्तान रियास्त और मेश्ट को डबो दिया जब हम आये हमारे सामने दो रास्ते थे मादा तो पहले हो चुका था एमेफ के साथ उन्हें शरायत पर उन्हें तोड़ा भी कि हमने रियास्त को बचाना है पाकिस्तान को माशी तोर पर या अपनी सियस्ट को बचाना है फैसल अपर डियम और रुकमरान इतिहाद ने ये किया कि नहीं मुल्क 22 कुरोड़ाओं के है हमने रियास्त और पाकिस्तान को बचाना है अपनी सियस्ट को डबोना है उनको दाव पर लगाना है यही वज़ा है कि आज पाकिस्तान की गड़ी गड़ी में हमारे शिराफ आवाजें आपको सुनाई दे रहा है इसी मेंगाई की वज़ाशे है क्यों हमने पाकिस्तान को माशी तोर बचाने की कोशिश की और सियस्ट को डबो दिया लेकिन हमदल्ला साब आपने बड़े तफसीली तोर पे बता दिया आज यही जगा पे इमरान खान होता तो आपको सियस्ट की अपना तो आपने सियस्ट की अपने कऊаньजिया में आपको कहा कि रीयासत को सर क्या फाइद आवाम तो तब भी 2500 रबे मिलेगा अगर आयम एफ के मुहाईदे की ताप पी टी आई रहती तो भी 2500 रपे पत्रोल मिलना था आपके बकोर रियास्त की बात इस तरह थी है, कि रियास्त सरिलंगा बन जाता था, रियास्त सरिलंगा बन जाता था, इस सिब बत्तर हालात होने थी, बिल्कुल, हम ने पाकिस्तान को सरिलंगा बनने से बचा दिया, दूसरी बात है, कि इमरान खान का फैसला ये था, उन्यों ने फैसला कि ती एक वो परल्माडी निजाम को खतम करना चाते थी. सधारती निजाम हकुमत को नाफिस करना चाते थी. तो लहाज अप इसका नुकसान क्या होता है? इसका नुकसान ये होता है कि आप एक नया आईन तश्किल करने के लिए आप आगे बढ़ते हैं यत ज़्ट जब आप पारलिमानली निजम को ख़मना पड़ते हैं तो नए आइन बनने बनने में तो आदा पाकिस्तान तो हमने को दिया बंगल जेश की सुरफ आगे क्या हम मतफ़्रटा आइन बना सकते हैं एक दफ़ जब तर्यातर में एक मुत्विका आईन और मिसा के मिली बन चुका है तो आप पाकिस्तान को कहां लेके जाते हैं तो इसलिए हमने उनकी उस खतरात को दे कर उम फैसलों को दे कर जो पंद्रा साला हाकूमत बादशाहत करने का इरादा था अमरान खान का दूसरा वो सदारती निजाम लाना चाहते थे तीसरी बात है कि आप मुक्तलिफ दानिश्वरों मुक्तलिफ सहाफियों को कालम्स तजजियानिगारों की तजजिये मौझूद है कि पाकिस्तान के एट्रिमी असासों को इंत्याए खतरनाक सुरतिहाल का सामना था सब्सक्राइब करेंगे ब्रेक के बाद पर कंटिन्यू करें ना देंगे वटना ब्रेक ब्रेक खाम पर गार्वल जिससे लेगे तेंजाए रखना से